Of those come from Gujarat.
Dikshit Soni, सहारा समय, गांधीनगर।
और इस वक्त हमारे साथ ahmedabad से जुड़ रही हैं उद्योगपति Ruzan Khambatta और साथ ही हमारे संवाददाता दीक्षित सोनी भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं बातचीत करने के लिए। Ruzan जी, आपका बहुत स्वागत है। आपके पास आने से पहले दीक्षित के पास मैं जाना चाहूंगा बातचीत करने के लिए। दीक्षित दीक्षित से चलिए हम बात करेंगे, पहले Ruzan जी का ही रुख कर लेते हैं। Ruzan जी, gujarat में ऐसा क्या है जो उसे बाकी राज्यों से अलग बनाता है? क्या वो नरेंद्र मोदी का नेतृत्व है जो उद्योगपति वहां पर खींचे चले आते हैं?
सी, uh, जो gujarat में है it is a multi prong strategy.
जी
ऐसा नहीं है कि एक के लिए एक होता है तो it it doesn't make much of a difference, but जो मल्टी प्रॉन्ग स्ट्रेटजी है, जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देना चाहती हूँ कि अगर अपने शेयर्स और स्टॉक्स में देखे कोई इन्वेस्टमेंट करता है तो वो एक फंडामेंटल ऑफ the company देखता है।
जी हम्म
सिमिलरली gujarat में हमारे जो फंडामेंटल्स फॉर बिजनेस है वो बहुत स्ट्रांग है। जैसे कि मैं अगर एग्जांपल दूं कि फंडामेंटल्स ऑफ बिजनेस क्या मांगता है कि आपका इंफ्रास्ट्रक्चर स्ट्रांग होना चाहिए। So in Gujarat the infrastructure is getting stronger and stronger. अभी हमारी गिफ्ट सिटी भी चालू हुई है। और अगर सेकंड है लैंड एक्विजिशन पॉलिसी, जो gujarat में नई लैंड एक्विजिशन पॉलिसी है which is very much pro business this thing industrialization. तीसरी इंपॉर्टेंट चीज जो कोई भी बिजनेस ग्रोथ के लिए चाहिए वो है energy.
Hmm
So Gujarat has gone a step ahead in thinking about sustainable energy, renewable energy. So जो एक बार हमारा जो बेस है ये स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल्स पे है।
हम्म
अब क्या हो रहा है, अब इन कंपेयर विजा-विज अगर हम दूसरे स्टेट्स देखें तो काफी स्टेट्स ओवरबर्डन हो गए हैं।
हम्म
तो उसके कारण ये हो रहा है कि you know Gujarat is an opportunity to grow. And इसीलिए secondly very important thing which I like to mention कि जो हमारे गुजरातियों की एंटरप्रेन्योरियल स्पिरिट है, जैसे कि आपने सुना होगा कि जहां जहां gujarat वहां वहां बसे, जहां जहां गुजराती वहां बसे Gujarat.
हम्म जी
So you know with all this entrepreneurial spirit and obviously with the leadership, this is making a major impact, and uh, that is why Gujarat is on the uh, grounds of flourishing and development.
hmm hmm बिल्कुल, यानी आप ये कह रहे हैं कि जो बेसिक चीजें हैं वो वहां पे इतनी ज्यादा मजबूत हैं, जो फंडामेंटल जो चीजें होती हैं, इस वजह से वहां पे उद्योगपति ज्यादा आते हैं।
Exactly.
जी, दीक्षित भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। दीक्षित, ये जो इन्वेस्टर समिट्स हैं ये हमने दूसरे राज्यों में भी देखी हैं, मध्य प्रदेश में होती हैं, छत्तीसगढ़ में भी होती हैं, कई दूसरे राज्यों में होती है, लेकिन मुख्यमंत्री की वहां पर इतने खुले दिल से तारीफ कोई नहीं करता। gujarat में नरेंद्र मोदी की तारीफ जितनी होती है, और आज हमने अलग अलग हमने सुना, लोगों ने संज्ञाएं दी, अर्जुन से तुलना की गई और भी तमाम नरेंद्र मोदी की तारीफ में कसीदे गढ़े गए। ऐसा क्या है आखिर नरेंद्र मोदी में और gujarat में?
जी देखिए, जैसे कि अभी Ruzan जी ने भी बताया कि gujarat का जो बंदा है या तो गुज, आम गुजराती है, उसके खून में कहीं ना कहीं व्यापार बसा हुआ है। और एक एंटरप्रेन्योरशिप की अगर बात की जाए तो एंटरप्रेन्योरशिप यहाँ के हर एक शख्स में जुड़ी हुई है और कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी उसका ही उपयोग कर रहे हैं और खासतौर पर एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा दे रहे हैं और शायद इसी वजह से उनकी इतनी लोकप्रियता हो रही है।
जी
बात की जाए Vibrant Gujarat बिजनेस समिट की, संदीप मैं आपको बता दूं कि दो हज़ार तीन से यह सिलसिला शुरू हुआ। मुझे आज भी याद है दो हज़ार तीन में ahmedabad के टैगोर हॉल में आ, पहली ग्लोबल बिजनेस समिट की गई थी। उसमें भी, उस समिट में भी मैंने देखा था कि आ, विदेश से भी काफी सारे मेहमान आए थे, बिजनेस डेलीगेट्स आए थे।
हम्म
लेकिन दस साल बाद आज इस यह जो पूरी इवेंट है उसके स्वरूप की अगर बात करें तो अब वे यह, यह जो पूरी घटना है वह एक ग्लोबल रूप धारण कर चुकी है, ऐसा कहने में कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि पहले gujarat गवर्नमेंट के जरिए ये होती थी और आज दो हज़ार तेरह की इस ग्लोबल समिट की बात करें तो कनाडा और जापान इसके पार्टनर्स हैं।
हम्म
तो कहीं ना कहीं जो विदेश से जो लोग हैं और खासतौर पर विदेशी जो बिजनेस डेलीगेट्स हैं वो भी काफी इंटरेस्ट लेने लगे हैं और अपने gujarat में किस तरीके से वो निवेश करें, क्योंकि किसी भी इंडस्ट्री को सबसे अहम बात यही लगती है कि वहां का जो वातावरण है वो उनके लिए कितना अनुकूल है।
हम्म
बात की जाए सरकार की तो सरकारी जो सारी प्रक्रिया होती है वो कहीं ना कहीं यहां पर राज्य सरकार की ओर से काफी सरल की गई है और शायद यही सबसे बड़ी वजह है जिसकी वजह से लोग देश और विदेश से यहां उद्योग करने के लिए आ रहे हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल, शायद Ruzan जी कुछ कहना चाह रही हैं। जी Ruzan जी।
सी, मैंने भी जैसे I think Mukesh Ambani said कि उनकी उनकी हंड्रेड परसेंट अटेंडेंस है, उस तरह हमारे भी हंड्रेड परसेंट प्रेजेंस है। हमने भी छह के छह समिट्स देखे।
हम्म
So you know there is an evolution, जैसे कोई भी कंपनी ग्रो करती है और नेक्स्ट स्टेज पे पहुंचती है, तो सिमिलरली हमने भी देखा, अगर आप बता रहे हो कि you know ये ये समिट का मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि पीपल india gujarat में इन्वेस्ट करते ही थे, लेकिन अब जो इन्वेस्ट करते हैं वो एम ओ you sign करके बताते कि हमने इतना निवेश किया।
हम्म
जैसे कि अगर आप जैसे कि जनरल मोटर्स, जनरल मोटर्स gujarat में कितने सालों से है, उसमें कोई डाउट नहीं है, बट अब कुछ नया इन्वेस्टमेंट आता है, it is showed that through this, so you know now this has become epic center और एपिक बॉडी, जहां से कहता है कि ओके हमने ये इन्वेस्ट किया है।
जी
लाइक अगर हम जापान की बात करें, जेट्रो की बात करें, तो जापानीज के पहले भी इन्वेस्टमेंट्स थे gujarat में, ऐसा नहीं है कि नहीं है, but now this has been branded and flourished के this is this are investments.
हम्म
Coming back to जो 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 you know now it is the days of marketing which we everybody know, marketing branding, हर एक आदमी अपनी मार्केटिंग ब्रांडिंग करता है, so nothing wrong if a state does its own branding and marketing.
बिल्कुल
So ultimately at the end of the day, अभी जो मैं आपको कहना चाहती हूँ कि अगर दूसरे स्टेट्स ने भी इसी हम लोग दो हज़ार तीन से चालू किया, जब दूसरे स्टेट्स ने पीछे से चालू किया। So obviously Gujarat is leading.
जी
दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट के now this year अगर आपने नोट किया हो तो पहले पिछले साल तक हम लोग ये बोल रहे थे कि भाई हम लोग एमओयूज पे स्ट्रेस कर रहे थे, इन्वेस्टमेंट पे स्ट्रेस कर रहे थे, बट इस साल we are not doing that.
हम्म
इस साल हम लोग क्या कह रहे हैं, इस साल we have taken a very good strategy जो in fact other other cities other states should also follow.
जी जी
अगर हमने आज बात की तो हमने एक नॉलेज डेवलपमेंट की बात की, आपने अगर सुना हो तो, because you know अपने को इसी as such India is rural and urban, तो अर्बन में हमें नॉलेज डेवलपमेंट चाहिए, स्किल डेवलपमेंट चाहिए। अब आपको स्किल डेवलपमेंट के बहुत इंपॉर्टेंट बात करूं जो वहां भी बात हुई, जो हमारे सी एम ने भी कहा कि thirty five in by twenty twenty average age of average age of an Indian would be twenty nine years.
जी
तो ये उनतीस साल का जो इंसान है, वो उनतीस साल के इंसान के पास अगर स्किल होगा, नॉलेज होगा, स्किल होगा तो रूरल में इंक्लूसिव ग्रोथ होगा, और अगर नॉलेज होगा तो उसका अर्बन में ग्रोथ होगा।
हम्म हम्म
ताकि that is why we are now emphasizing on skill development. We are not not now talking कि भाई इतना करोड़ का इन्वेस्टमेंट आया, ये आया।
हम्म हम्म
सो, आपने अगर Vibrant Gujarat में भी जो दूसरे डिग्निटरीज थे, काफी डिग्निटरीज ने बोला कि they are now investing in skill development, क्योंकि अल्टीमेटली बीइंग इनटू बिजनेस मुझे पता है, भले एक जगह आप लोग बोलते हो अनएम्प्लॉयमेंट है, लेकिन हमें तो हमेशा कहना है कि भैया हमें तो आदमी नहीं मिलते।
बिल्कुल।
So coming back to what I am trying to say कि अगर स्किल डेवलपमेंट होगा तो आदमी मिलेंगे, तो you know एक पॉजिटिव साइकिल मूव हो रही है।
हम्म हम्म
आप देखिए currently at the end of the day we are all moving towards a positive economy.
जी जी बिल्कुल। Narendra Modi ने भी आज कहा कि ज्ञान आधारित रणनीतिक साझेदारी, ये ये जो उन्होंने Term इस्तेमाल किया, इसको हम थोड़ा और डिटेल में हम समझेंगे।
So this is what I wanted to add here, that why different. Yeah, yeah. I'll come to that.
Ruzan जी, थोड़ा सा एक ब्रेक हमें लेना है, बस लौट रहे हैं आपसे और विस्तार में समझेंगे। छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, लौट रहे हैं।